कल के प्रोग्राम के डर की वजह से ये बौखला गए हैं। जिस तरह से हमारे लीडर्स, हमारे बड़े पिछले पाँच छः दिन से जम्मू के सराउंडिंग में और हर जगह मेहनत कर रहे हैं, उस तरह से इनको खदशा पैदा हो गया है कि अब बीजेपी की जो एंटी पीपल पॉलिसीज हैं वो एक्सपोज होने वाली हैं और लोग जो हैं बड़ी तादाद में बाहर आने वाले हैं, इसीलिए इन्होंने ये press conference की है।
अभी अभी हम देख रहे थे सोशल मीडिया पे कि एक press conference जो कि एक पार्टी के लीडरान ने ज़बरदस्ती करवाई है आ, कुछ अपने ही कार्यकर्ताओं से, लीडरों से। वो बेचारे सरकारी नवाला मुंह में लेके बोल रहे थे और दिल से हकीकत जो है उसको बयान नहीं कर रहे थे। उनका एक ही था कि, और आपने देखा होगा इर्द गिर्द उनके कौन लोग थे, बड़े बड़े लीडर थे एक ख़ास पार्टी के, जिसने ये press conference करवाई। और ये press conference महज जो कल का हमारा प्रोग्राम है महापंचायत का जम्मू के अंदर, उसको नाकाम बनाने की एक नाकाम कोशिश की गई है। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि कल की महापंचायत में आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ। जो सवालात मीडिया पर्सन्स वहाँ सहाफ़ी हज़रात कर रहे थे, उनके जवाबात आपको उस press conference, उसमें महापंचायत में मिलेंगे। एक भी जवाब, मैं सुन रहा था, एक बड़े अच्छे जर्नलिस्ट ने सवाल किया, लेकिन उसका जवाब नहीं दे पाए। एक इतने बड़े लीडर जो खुद को बहुत बड़े लीडर कहते हैं और साबिक मेंबर पार्लियामेंट और मौजूदा मेंबर पार्लियामेंट उस सवाल का जवाब नहीं दे पाए। वो सवाल हमसे कीजिए आप, हम उसका जवाब देंगे। कहते हैं एक ही सवाल होम मिनिस्टर साहब करते हैं कि अगर आपका कुछ नहीं जाता है तो आपको क्या है। मैं कहता हूं कि रिजर्वेशन विद इन रिजर्वेशन नहीं हो सकती। ना सिर्फ ये, फिर ये बात देखिए कि कौन से लोग उसमें शामिल किए जा रहे हैं शेड्यूल ट्राइब में, किन लोगों की रिकमेंडेशन हुई है, क्या वो शेड्यूल ट्राइब हो सकते हैं? आपके सामने एक मिसाल है, सैनीज ने ये तो नहीं कहा था कि हमें रिकमेंड कीजिए ओबीसी या जो भी बैकवर्ड क्लासेस, उन्होंने किया, लेकिन एक सेक्ट चला गया हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने उस पर रोक लगा दी कि कोई वो सर्टिफिकेट इशू ना किया जाए और जो इशू हुए हैं उन पर भी रोक लगा दी। ये होता है। और इसी तरह आज बहुत से ब्राह्मण, बहुत से सईद, बहुत से लोन, बहुत से खान, बहुत से राजा इस चीज़ से नाराज़ हैं कि हमें कहाँ शेड्यूल ट्राइब में दाखिल किया जा रहा है। हम बड़ी ज़ातें हैं और हमें शेड्यूल ट्राइब में दाखिल करके डिग्रेड किया जा रहा है। लोगों के अंदर ये सोच भी है। लेकिन कुछ एक हायर्ड जो आदमी था आ, सरकार का, उसने इस किस्म की रिकमेंडेशन कर दी। वो क्यों की? वो वो जो कमीशन था वही इलीगल था, जो रिकमेंडेशन की इलीगल की, और जो उस पर बिल बना इलीगल बना, और जो इसको वो इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं वो भी इलीगल है। दूसरे हमारे जो वहाँ press conference में कह रहे थे कि मौजूदा सरकार, देखिए मैं किसी सरकार के साथ नहीं हूँ, किसी पार्टी के साथ नहीं हूँ, मैं आज़ादाना बात कहता हूँ। नेशनल कॉन्फ्रेंस के टाइम भी हमारे साथ ज़्यादतियाँ रही, कांग्रेस के टाइम भी ज़्यादतियाँ रही, चाहे पीडीपी ने शेयर किया किसी के साथ तब भी हमारे साथ ज़्यादतियाँ रही। और हमें उम्मीद थी कि ये पार्टी जो आई है, जब इस शुरू में इस किस्म के बयानात देने शुरू किए कि हम इन लोगों का उत्थान करेंगे, इनकी यानी तरक्की के लिए इकदाम करेंगे, तो दिल खुश हुआ था। लेकिन आखिर में ये ऐसा सिक्स मार रहे हैं जिसके साथ सारा कुछ धोया जा रहा है। कहते हैं फॉरेस्ट राइट एक्ट, मैं कहता हूँ हमने आरटीआई लगाई कि बताइए कितने लोगों को अभी तक फ़ायदा हुआ इस फॉरेस्ट राइट एक्ट को यहाँ इम्प्लीमेंट करने में। एक जवाब आया सरकार से कि एक आदमी को भी अभी तक इसमें फ़ायदा नहीं हुआ। और आज भी आप देखते हैं लोगों को, जो शेड्यूल ट्राइब लोग हैं, गुजर बकरवाल हैं, उनके जहाँ जहाँ घर है वहाँ से उखाड़ा जा रहा है, उन्हें निकाला जा रहा है, उन्हें फॉरेस्ट राइट एक्ट का कोई फ़ायदा नहीं दिया गया है। और ये लीडरान बैठ के लोग फैसला करेंगे, लोगों ने उनकी भी बातें सुनी, लोग मेरी भी बात सुनेंगे, हमारी भी बात सुनेंगे। क्या फ़ायदा हुआ उन लोगों को? क्या उनको तंगो तलब नहीं किया जा रहा है? उन्हें उनके घरों से, उनके जहाँ जहाँ वो रह रहे हैं, उनके माल मवेशी के साथ उन्हें उखाड़ा जा रहा है। तो ये लोग इस किस्म की बात कहते हैं साहब कि हमें सब कुछ मिल रहा है। ये हम इसको हम कभी मानने के लिए तैयार नहीं है। और हम अपनी कौम को, अपने अवाम को, गुजर बकरवाल को, गद्दी सिप्पीज को एक्सप्लाइट नहीं होने देंगे। हम आवाज़ उठाएंगे। और देखिए, अगर आज जिस तरह से एक पार्टी के बड़े बड़े लीडरान वहाँ मौजूद थे जो इस चीज़ के ख्वाहिशमंद है कि हम पार्लियामेंट इलेक्शन लड़ेंगे और इलेक्शन जीतेंगे, वो आज सुन ले, मैं उन्हें मुतनब्बे करता हूँ, अगर वो उनकी वो हालत करके छोड़ेगी हमारी बरादरी एससी एसटी कि वो दोबारा सियासत का नाम नहीं लेंगे। आप ये बात तो, तो, तो यानी इस पर बड़ी संजीदगी से साथ इसको कहना आप अवाम के बीच। और दूसरी बात ये है कि अगर खुदा न खास्ता, मुझे तो उम्मीद है, अभी भी मैं पुरउम्मीद हूँ कि बिल्कुल ये एक गैर आइनी चीज़ है, पार्लियामेंट के अंदर सरकार इसको पास करके अपनी बदनामी नहीं करवाएगी। और अगर, क्योंकि पॉपुलर गवर्नमेंट होती है, अनपॉपुलर डिसीजन ले सकती है, अगर ऐसा हुआ तो सुप्रीम कोर्ट हमारे सामने है। सुप्रीम कोर्ट के आगे ये एक दिन ये नहीं टिक पाएगी, ये जो ये पास करने जा रहे हैं बिल, अगर करने जा रहे हैं तो। लेकिन मैं एक बार फिर सरकार को मुतनब्बे करना चाहता हूं कि ये अहमकाना कदम, ये बेवकूफ़ी कभी नहीं करना, इससे बहुत बड़ी बदनामी होगी, इससे कोई फ़ायदा आप लोगों को नहीं होगा। शुक्रिया।
सर,
सर, मेरा एक सवाल है आपसे। लगातार
एक छोटी सी मैं एडिशन कर लूँ तौसीफ भाई, एक छोटी सी एडिशन है। अनवर सर ने पूरा तफसीलन आपको बताया, हमारे जो कन्वीनियर हैं। हमें ये लगता है आज की जो अनफॉर्चुनेट press conference जम्मू के अंदर हुई और उसमें टारगेट किया गया महापंचायत के लोगों को कि आप उसमें नहा ना आए, लेकिन उसका लबो लबाब क्या था, आप लोग press conference ज्वाइन करके आए हैं, कवर करके आए हैं। press conference का बेसिक मोटो आज की का ये था कि जब आपके 10% कोटे को नहीं छेड़ा जा रहा, होम मिनिस्टर साहब ने कहा है, तो फिर आप ये हल्ला गुल्ला क्यों कर रहे हैं, फिर कौम सड़कों पे क्यों आना चाहती है? उसका सिंपल जवाब जो है अनवर सर ने बताया। मैं उसमें एक चीज एडिशन करना चाहता हूं। आप जरा सोचिए, आपके चैनल्स के जरिए से तमाम आवाम से गुजारिश है, जरा सोचिए, क्या ये देश कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से चलता है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से चलता है, इस मुल्क की अदालतों से चलता है, या सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स की स्टेटमेंट से चलता है? EV Chinnaiah versus State of Andhra Pradesh, ये नोट करने वाली बात है। EV Chinnaiah versus State of Andhra Pradesh 2004 का एक केस सुप्रीम कोर्ट में गया आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के खिलाफ, जिन्होंने वहां पे ट्राई की जिंदगी में पहली मर्तबा जब से मुल्क आजाद हुआ है कि रिजर्वेशन विद इन रिजर्वेशन, जो हम पिछले 4-5 साल से चिल्ला रहे हैं कि reservation and quota within quota is not permissible in India, उसकी बैकग्राउंड क्या है? उसकी बैकग्राउंड यह है, EV Chinnaiah versus State of Andhra Pradesh 2004 का केस जो सुप्रीम कोर्ट में गया। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने ऐसा ही करने की कोशिश की थी 2004 से पहले। बंदा कोर्ट में गया, उसने सुप्रीम कोर्ट के आगे गुहार लगाई, सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन किया और कहा, तब से ये कहा कि reservation within reservation and quota within quota is not permissible। अब आप बताइए, हम सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर माने, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की डायरेक्शंस माने, या बीजेपी के पॉलिटिकल लीडर्स की डायरेक्शंस माने? तो इसलिए आप सारे लोगों से फिर से ये, हाँ, अनवर सर ने बहुत अच्छे से बात रखी, लोगों से गुजारिश ये है कि ये किसी मोर्चे के अंदर लोग थे, आज बाहर आए हैं, इनको अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं। क्या जब पैदल मार्च हो रहा था, इस कौम के नौजवान सड़कों पे थे, बुजुर्ग सड़कों पे थे, इनमें से कोई नजर आया आपको? कोई नजर नहीं आया। दूसरे फेज में जब लोग लड़ाई लड़ रहे थे, क्या फेज में ये लोग आए सामने? नहीं आए। जब फॉरेस्ट राइट एक्ट के नाम पे उसके बाद लोगों के घर तोड़े जाने लगे, अखनूर तहसील की बात कर रहे हैं हम, राजपुरा की, क्या ये लोग सामने आए? ये, ये इस कम्युनिटी के ना तो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और हमदर्द तो हैं ही नहीं। हम इनकी इस सारी बात को, झूठी बात को नकारते हैं। बहुत सारे लोगों के अंदर खदशात हैं, बहुत सारे लोगों ने फोन किए कि ये आ, कल के प्रोग्राम का क्या है। हम आपके चैनल्स के जरिए से बता देना चाहते हैं, कल के प्रोग्राम के डर की वजह से ये बौखला गए हैं। जिस तरह से हमारे लीडर्स, हमारे बड़े पिछले 5-6 दिन से जम्मू के सराउंडिंग में और हर जगह मेहनत कर रहे हैं, उस तरह से इनको खदशा पैदा हो गया है कि अब बीजेपी की जो एंटी पीपल पॉलिसीज हैं वो एक्सपोज होने वाली हैं और लोग जो है बड़ी तादाद में बाहर आने वाले हैं, इसीलिए इन्होंने ये press conference की है। Thank you.